संगठन अपने आप को बचाने के लिए अब आखिरी कवायद क्या क्या करेंगे? जैसा कि we the people लगातार शोर मचा रहा है और अब तो हजारों आदमी इस बात को शोर मचा रहे हैं कि सबको इकट्ठा होना चाहिए। जो व्यक्ति मनु स्मृति पे आधारित संगठन बना रहे हैं, जो व्यक्तिवाद पर आधारित संगठन बना रहे हैं, या जो अपने रिश्तेदारों को अपने मरने से पहले फिट कर रहे हैं, या जो संगठनों के टुकड़े इसलिए कर देते हैं कि ताकि उनका वर्चस्व बना रहे, वो भी प्रधान बने रहें, या राजनीतिक पार्टियों के टुकड़े करते आते हैं, या बाबा साहब के संगठनों के सभी तरह के संगठनों के लोगों ने टुकड़े कर दिए सिर्फ इसलिए कि उनकी प्रधानी, उनकी जो दादागिरी है या जो उनको पैसा मिलता है वो चलता रहे। ऐसे सारे संगठन मनुस्मृति पर आधारित, व्यक्तिवाद पर आधारित और राजा रानी पुत्र पर आधारित हैं, जो बाबा साहब की कल्पना नहीं है, बाबा साहब की संरचना नहीं है, जो बुद्ध की संगठन बनाने की संरचना या स्ट्रक्चर नहीं है। बुद्ध ने या बाबा साहब Ambedkar ने संविधान में व्यक्तिवाद, मनुस्मृतिवाद या राजा रानी पुत्रवाद, जिसको राजतंत्र बोलते हैं, उसके उलट संघवाद दिया है। यानी यहाँ व्यक्ति प्रधान नहीं होता, व्यक्तियों का समूह प्रधान होता है। तो इन संगठनों की अभी हालत खराब है क्योंकि चारों तरफ से ये शोर मचने लगा है कि अगर तुम सब इकट्ठे हो जाते, यानी सारे संगठन इकट्ठे हो जाते, तो भी हमारे अधिकार बच जाते, तुम सब निकम्मे हो। तो ये संगठन अपने आप को बचाने के लिए कहते हैं कि देखो 2 अप्रैल 18 को जो सारे लोग सड़क पर आए, SC ST का जो एक एक्ट खत्म किया गया था उसके अगेंस्ट में, तो वो जो लोग थे वो सारे संगठनों ने मिलकर तैयार किए हैं। इसलिए आप संगठनों को गाली नहीं बक सकते, इसलिए आप संगठनों को बुरा नहीं कह सकते, इसलिए संगठन खराब नहीं है, संगठन अच्छे हैं। अगर संगठन नहीं होते तो 2 अप्रैल को सारे लोग सड़क पर नहीं आते। तो ये जो तर्क वो देते हैं ये बिल्कुल ठीक है, ये जायज़ तर्क है, क्योंकि इन संगठनों ने बेशक कीमत बहुत ज़्यादा वसूली है, मगर इतना तो किया कि लोगों को डॉक्टर Ambedkar के बारे में जन जागृति हुई है, फूले साहब के बारे में जन जागृति हुई है, बुद्ध के बारे में जन जागृति हुई है, संविधान के बारे में जन जागृति हुई है। इसका श्रेय सारे संगठनों को जाता है। मगर यहाँ आप पिक्चर को पूरे सीन में देखिए। दरअसल वो एक छोटे से पॉइंट पर बात करते हैं। अगर आप पूरी पिक्चर देखेंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि ये जितने भी संगठन थे, इन लाखों संगठनों की वजह से, अलग अलग टुकड़े में होने की वजह से हमारे संविधान के सारे अधिकार चले गए, तब ये संगठन इकट्ठे नहीं हुए। हमारे जितने भी बाबा साहब Ambedkar अधिकार लेके आए थे नौकरी के, या जो आज़ादी के, या स्वतंत्रता बोलने के, या कुछ करने के, वो मौके हमारे चले गए। हमारे कोर्ट के अंदर जो हमारे इतने फैसले उल्टे आए उसमें ये खड़े नहीं हुए।
हमारा हिस्सा जो SC ST component का प्लान का होता था, पैसा होता था, वो कभी हमारे वेलफेयर में लगा नहीं, ये कभी बोले नहीं। और जिन सेक्टरों में हमको नौकरी मिलती थी, यानी गवर्नमेंट सेक्टर में जो नौकरी मिलती थी, वो सारे सेक्टर बिक गए, तब ये इकट्ठे नहीं हुए, बोले नहीं। और संविधान जलाया गया तब ये इकट्ठे नहीं हुए, बोले नहीं, क्योंकि वो तो एक तरह से देशद्रोह था। तो देशद्रोह में देशवासियों को, संविधानवासियों को बोलना चाहिए था, पूरे देश को बोलना चाहिए था। मगर पूरे देश में बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो देशद्रोही होंगे, तो जो देश के भक्त थे, देशभक्त थे, जो सारे लोग Ambedkar वादी थे या जो फूलेवादी थे या जो साहूवादी थे, उनको तो आना चाहिए था, उनको तो इकट्ठा होना चाहिए था। ये लोग नहीं इकट्ठे हुए। और 2 अप्रैल 18 को भी ये लोग इकट्ठे नहीं हुए, ये लोग चले गए। नेताओं ने आह्वान किया कि वो नहीं आ रहे, तो पब्लिक ही आई थी दरअसल। तो पब्लिक ने पहली बार ये माना कि नेताओं की आवश्यकता नहीं है, हमको इकट्ठे हो जाएंगे तो हम सारी बात कर लेंगे। तो संगठनों के होते सोते जो अधिकार बाबा साहब लेके आए थे वो इन संगठनों के होते सोते गए हैं। इसलिए सारे संगठन इस बात के लिए जिम्मेदार हैं। और 2 अप्रैल 18 को भी संगठनों का आह्वान नहीं था, संगठनों ने कोई मिलकर आह्वान नहीं किया। संगठनों को तो आपने एक फोटो नहीं देखा होगा जब ये इकट्ठे होते हों। मगर अब जैसे जैसे we the people से लोग जवाब दे रहे हैं और बात कर रहे हैं कि भाई इकट्ठे नहीं हुए तुम, इसलिए हमारा चला गया सारा, हमें तुमसे फ़ायदा बहुत जरा सा हुआ है जन जागृति का, मगर नुकसान बहुत ज़्यादा हुआ है क्योंकि सब कुछ चला गया। तो हमारा नुकसान इतना ज़्यादा है कि आप जो फ़ायदा गिना रहे हैं वो फ़ायदा बहुत कम पड़ता है और उस फ़ायदे की कोई वैल्यू नहीं लगती है, क्योंकि वो फ़ायदा भी आधा अधूरा था। आप नहीं आए, 2 अप्रैल को लोग आए। इसलिए इन संगठनों को ये लगता है कि अगर लोगों ने हमें नकार दिया और हमें पैसा देना बंद कर दिया और हमारे झंडा लेके खड़े नहीं हुए, चाहे वो राजनीतिक पार्टी हैं, चाहे सामाजिक संगठन हैं, चाहे वो धर्म के हैं, चाहे वो आर्थिक के हैं, तो ये सारे मर जाएंगे। और इनके नेता कुछ करते वरते तो है नहीं। बहुत सारे नेताओं को तो मैं जानता हूँ जो संगठनों के नेता हैं, उनका तो खर्चा भी संगठन के चंदे से चलता है। वो जो हवाई जहाज़ और रेल का टिकट है वो संगठनों के खर्चे से आता है। इवन जो वो सामान आता है कुछ इधर उधर का, वो अपने घर ले जाते हैं, वो भी संगठनों के बिहाफ पे आता है। और कुछ वो इधर उधर से भी पैसा जिसका हिसाब नहीं होता वो कर लेते हैं, तो उनके धंधे बंद हो जाएंगे। तो बेसिकली हमारा क्या होना है, हमारे जैसे साधारण लोग क्या होना, इसकी चिंता संगठनों को नहीं है। संगठन के नेताओं को चिंता ये है कि उन्हें जो प्रसिद्धि मिलती है, मान सम्मान मिलता है, उन्हें जो भाषण देने का मौका मिलता है, बीच की कुर्सी मिलती है, जो वाहवाही मिलती है, जो उन्हें चंदा धंधा मिलता है, जो उन्हें अपॉर्चुनिटी मिलती है, जो उन्हें बड़े बड़े लोगों को संगठन के बिहाफ पे इज्जत मिलती है, वो उनकी ख़त्म होने वाली है। तो वो ख़त्म ना हो जाए इसलिए वो बिलबिला रहे हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि भाई हम संगठनों को इकट्ठा करने की एक फॉर्मेलिटी सी पूरी कर दें। तो एक बाढ़ सी आ गई है, जगह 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 छोटे छोटे कार्यक्रम हो रहे हैं। हर संगठन ये कह रहा है कि हम तो साथ हैं और हम संगठनों को इकट्ठा कर रहे हैं, मगर वो पीछे से ये भी कहता है कि भाई सारे संगठन मेरे अंडर आ जाओ, मैं ही तुम्हारा नेता हूँ। इसलिए वो कहीं कोई इकट्ठे विकट्ठे नहीं हो रहे, सारा का सारा हवा में चल रहा है। एक प्रयास जरूर bamcef ने किया है जो 28-29 तारीख को किया है NCC MBO के नाम से, जो संगठनों को इकट्ठा करने के लिए, वो जेन्युइन प्रयास है, क्योंकि उसमें we the people का बहुत बड़ा हिस्सा है और we the people उसमें वॉच कर रहा है और देख रहा है कि अगर वो डेमोक्रेटिक सिस्टम नहीं रहा और संवैधानिक सिस्टम नहीं रहा तो लोगों को बताया जा सकता है कि ये जो संगठन इकट्ठे हो रहे हैं ये भी नाटक कर रहे हैं। इसलिए कोई संगठन इकट्ठा होना चाहता है तो वो NCC MBO यानी नेशनल कोऑर्डिनेशन कॉरपोरेशन कमेटी, मूल निवासी बहुजन ऑर्गेनाइजेशंस, इस नाम से जा सकता है, इकट्ठा हो सकता है। और जिसको इंडिविजुअल आना है वो we the people में आ सकता है। इंडिविजुअल व्यक्ति we the people में स्वागत है और we the people democratic है, इसलिए ये सारे संगठन इसकी कवायद कर रहे हैं। धन्यवाद।